नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आए हैं इंदौर ज़िले के खुड़ैल खुर्द गांव में, जहां पर बहुत ही बड़ी संख्या में यहां पर भैंसों को रखा जाता है और किस प्रकार से एक dairy farm का संचालन एक नए युवा करते हैं। दोस्तों वीडियो में आप देख पा रहे हैं लगभग यहाँ पर, तो आइए जा, जानते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर ब्रीडिंग की जाती है और फीडिंग कराई जाती है, कितना कॉस्ट आता है, कितना लेबर का खर्चा आता है, कितना हरा चारा, कितना सूखा चारा। आइए जानते हैं। नमस्कार सर, क्या नाम है अपना?
अरुण सिंह पवार।
कितना पुराना dairy farm है अपना ये?
अपना है कम से कम दस साल पुराना।
दस साल पुराना।
हम्म।
शुरुआत कितने पशुओं से की थी आपने?
ये दस बारह ढोर से।
दस बारह से।
हाँ।
तो शुरुआत में क्या लाए थे, गाय लाए थे या भैंस लाए थे?
भैंस और गाय दोनों लाए थे।
भैंस और गाय दोनों लाए थे। अभी लगभग कितनी भैंसें हैं टोटल आपके पास?
अपने पास है अट्ठाईस भैंस है, आठ गाय है।
अट्ठाईस भैंस और आठ गाय हैं, जिसमें टोटल दूध कितनी दे रही है अभी?
हम्म। दूध दे रहे हैं तीस जानवर।
तीस जानवर दे रहे हैं। तो अभी एक टाइम का मिल्क प्रोडक्शन कितना हो रहा है?
अपना हमारा डेढ़ सौ लीटर से पौना दो सौ लीटर करीब।
डेढ़ सौ से पौना दो सौ लीटर एक दिन का या एक टाइम का?
करीब। एक एक टाइम का।
एक टाइम का। हाँ सर, यदि हम पूरे महीने की बात करें तो पूरे महीने की बिलिंग कितने की हो जाती है?
ये दस हज़ार लीटर करीब।
दस हज़ार लीटर करीब। क्या रेट में जाता है?
ये पचास रुपये में।
पचास रुपये लीटर में।
हम्म।
तो अगर एवरेज बात करें कि पूरे महीने की जो बिल है वो कितना हो जाता है?
वो हो जाता है पाँच लाख तीन हज़ार।
अच्छा, इसमें से हरा चारा, सूखा चारा, लेबर का खर्चा, खली का खर्चा, टोटल खर्च कितना हो जाता है इसमें से?
खली का हो जाता है एक लाख, सूखा चारा का और इसका लेबर का हो जाता है एक लाख करीब में, दो लाख करीब।
दो लाख करीब हो जाता है। मतलब टोटल बच कितना जाता है उसमें से?
करीब तीन लाख रुपए करीब।
तीन लाख रुपए। जैसे लोग बोलते हैं कि dairy farming बिजनेस घाटे का सौदा है, इसमें प्रॉफिट नहीं होता है, भैंसें दूध का उत्पादन नहीं करती है, तो आपका क्या मानना है? दस साल पुराना dairy farm है तो
अच्छा चल रहा है हमारा तो।
तो लोग ऐसा क्यों बोलते हैं?
और जिसको नहीं करना वो बोलते हैं ऐसा।
क्या रेट में दूध जा रहा है आपका?
पचास रुपये लीटर।
कहाँ पर जा रहा है?
इंदौर।
अच्छा, आप खुद देते हैं या किसी रिटेलर को देते हैं आप?
ये डीलर को देते हैं अपन।
अच्छा, पचास रुपये लीटर में।
हम्म।
गाय भैंस दोनों का मिक्स जाता है?
मिक्स मिक्स देता।
गाय कितनी है अपने पास?
आठ गाय हैं।
तो आपने भैंस की बजाय गाय क्यों नहीं बढ़ाई?
वो क्या अभी गाय का दूध ज़्यादा हल्का रहता है इसीलिए।
अच्छा, अभी क्या फेट आ जाता है आपका?
ये साढ़े पाँच करीब।
साढ़े पाँच करीब। आ, खली में क्या देते हैं अभी भैंसों को आप?
खली और चूरी है, मिक्स चूरी।
अभी आपके पास सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कर, करने वाली बफेलो जिसका रिकॉर्ड हो आपके पास कि वो सबसे ज़्यादा दूध देती है, ऐसी कोई भैंस है आपके पास?
है दो चार आठ भैंस।
कितना देती है?
वो करीब सात लीटर आठ लीटर करीब।
सात से आठ लीटर।
हम्म।
क्या प्राइस की है वो?
वो है एक लाख से ऊपर।
एक लाख से ऊपर। कितने दिन आठ लीटर कंटिन्यू देती है वो?
यही चार पाँच महीने।
चार पाँच महीने। और गाय?
गाय तो ज़्यादा समय देती है।
तो फिर गाय क्यों नहीं रखते हैं आप?
तो गाय वो दूध थोड़ा हल्का रहता है।
हल्का देती है, उसकी डिमांड कम है।
हाँ। कम है।
से ये बताएं कि जैसे हम जानवर देख पा रहे हैं इतने सारे, तो आपने इसमें खुद की ब्रीड कितनी तैयार की है? खुद की बच्चियां तैयार की है आपने?
नहीं की
ऐसा क्यों, कभी ध्यान क्यों नहीं दिया आपने?
वो नहीं दिए, इसलिए नहीं दिया कि वो थोड़ा लंबे समय तो होती है, फिर इसके लिए टाइम टाइम देना।
टाइमिंग देना पड़ता है। दोस्तों, dairy farming में बताना चाहूँगा आपको कि यदि आप एक सफल डेयरी फार्मर हैं तो अपने फार्म पर बच्चों को तैयार करें ताकि हर साल आपको किसी व्यापारी से गाय या भैंस खरीदने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जिससे हर बार दोस्तों हम महंगे दाम पर नई नई भैंसें लाते हैं, नई नई गाय लाते हैं और हर बार उनको लाखों रुपए देते हैं। दोस्तों, यदि सफल dairy form चलाना है तो आपको कहीं ना कहीं बच्चों को पालना पड़ेगा, अच्छी ब्रीड और अच्छे सेमन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर dairy form में सफल होना है तो dairy form की स्वच्छता का ध्यान रखें, डी वार्मिंग का ध्यान रखें और समय पर अपने पशुओं का वैक्सीनेशन कराएँ। सर, अभी वैक्सीनेशन कब करवाया था आपने?
वैक्सीन तो बस लंबा समय हो गया।
अच्छा, और पेट के कीड़े की दवाई देते हैं आप?
हाँ देते हैं।
कितने दिन में देते हैं?
ये करीब भी वो पाँच महीने छः महीने के लगभग
पाँच महीने छः महीने के समथिंग में देते हैं।
समथिंग में। हाँ।
अच्छा सर, ये बताएं कि यदि हमारे भारत के युवा या Madhya Pradesh के युवा अगर dairy farming करना चाहते हैं तो शुरुआत कितने पशुओं से करें या कितने जानवर से dairy farm की शुरुआत करें?
वो कम से कम दस दो से करना चाहिए।
ऐसा क्यों?
क्योंकि उसमें मालूम पड़ जाती है कि अपने को बचत है कि हाँ।
मेंटेनेंस पता चल जाता है कि कितना खर्चा है और कितना बचत होती है।
हाँ।
आप इस dairy form को आगे कितना बढ़ाना चाहेंगे या बस इतना ही रखना चाहेंगे?
ये इतना ही।
ऐसा क्यों?
बस इतना ही शुरू से करी दस बारह ढोर से स्टार्ट फिर
अभी इसको चलाने में कितने लोग काम करते हैं आप?
कम से कम छः लोग।
टोटल लेबर है या घर के भी हैं?
नहीं, घर के भी तीन तीन लेबर।
अच्छा, तीन लेबर है और तीन घर की है, मतलब छः लोग इतने एनिमलों में छः लेबर आपकी लगती है।
हम्म। हम्म।
दोस्तों, देखा आपने किस प्रकार से एक 40-50 जानवरों का जो dairy form है किस प्रकार से एक नए युवा संचालन करते हैं और किस प्रकार से उसको मेंटेन करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आप देख पा रहे हैं कि एक से एक मुर्रा भैंसें यहाँ पर रखी गई है जो कि छः से आठ लीटर की क्वांटिटी में मिल्क का प्रोडक्शन करती है। सर, अभी आपके पास ऐसी गाय जिसका रिकॉर्ड हो कि दिन भर का उसने पंद्रह लीटर या बीस लीटर दिया हो, वो खरीदी आपने खुद की है?
है ना? खरीदी है।
कितने में खरीदी थी?
वो है अस्सी हज़ार से लगभग।
कहाँ से खरीदते हैं भैंस आप?
ये मारवाड़ से।
मारवाड़ आप स्वयं जाते हैं कि व्यापारी से लेते हैं?
व्यापारी से।
अच्छा, तो जो बोलते हैं उतना प्रोडक्शन करती है, दूध देती है?
देती है।
तो दोस्तों, देखा आपने किस प्रकार से dairy farming यहाँ पर इंदौर ज़िले में की जा रही है। सर, आपने समय निकाला और हमारे चैनल पर आए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद सर।